हेलो एवरिवन तो आज हम बनाने जा रहे हैं पकोड़े वाली कड़ी इसके लिए हमने 200 ग्राम बेसन लिया है इसमें हमें स्वादानुसार नमक, हल्दी और हिंग डाल लिया है इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके थिक सा पेस्ट बना लेना है इसको 15-20 मिनट तक लगातार फेटते रहना है अब हम इसको पानी में डालके चेक करेंगे बेसन को पानी में चेक करके देख लिया है बेसन ऊपर पानी में आ गया है तो अच्छे से फिट चुका है बेसन अब पकोड़े बनाने के लिए हमें कड़ाई में देशी गी लिया है अब हम इन पकोड़ों को धीमी आज पर तल लेंगे कि अब पकोड़े बनाने के लिए हमें देशी आजड़ों कोड़ाई में देशी आजड़ों कर दो दो अब दो दो लेंगे के सुनेरे होने तक हम इनको तर लेंगे देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं मैंने इसमें कोई भी बेकिंग सोडा वगेरा यूज नहीं किया है करने चयतकर शुट्स कैई जो पकड़ा केल हमने बेशन गोल बनाया था उसमें हम थोड़ा सा और पाणी डालके उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर उसके बाद हम उसके दही डालेंगे फिर उसके अच्छे से मिलाने के बाद उसमें थोड़ा और पानी डालेंगे कड़ी बनाने के लिए हमें कड़ाई में एक बड़े चम्मच घी लेना है और आधा चम्मच ही उसमें डाल देना है आधा चम्मच हल्दी को पानी में घोल के उसी घी में डालना है पिर उसको थोड़ा सब बूल लेना है कि अधा जब देशन और दही का जो गोल बनाया है वो इस पर डाल देंगे हमें इसके बाद हम उसमें एक गिलास पानी और एट करेंगे पिर उसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक उसमें उसमें बाल ना आजाएं हम उसमें दो पकोड़ी डाल देंगे जिससे उसमें सोंधा पना आ जाता है उबाल आने के बाद स्वादा नुसार नमक डालना है इसमें करी पत्ता और थोड़ा सा हरी विर्च कटी भी डालना है इसको 15-20 मिनिट के लिए पकाना है दीमें आज पिर कडी अच्छे से बन गई है पक गई है और उसमें अब हम पकोड़े डाल देंगे पकोड़े डालने के बाद भी इसको 2-3 मिनिट के लिए दीमें आज पिर पकाना है लास्ट मिस में थोड़ा से चिली फ्लेक्स डाल देना है अब हम इसको बोल में निकाल लेंगे पकोड़े वाली कड़ी बन के तयार है अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा प्रूर के जरूर करता है प्रूर करता है